बच्चों ये है हमारा LECTURE 194 और हम कर रहे थे आपका History में chapter weavers, Iron Smelters And Factory Owners. So ये चैप्टर में आप पढ़ोगे Weavers के बारे में, Iron स्मेल्टर्स और फैक्ट्री ओनर्स के बारे में। हम थे पेज नंबर 69, आपकी NCERT पे पेज 69 है, उसमें हम लोग थे, हम स्पिनिंग जैनी तक हमने पढ़ा था, लास्ट पैराग्राफ पे थे, पेज नंबर 69 का last paragraph. So however Indian textiles continue to dominate world trade till the end of 18th century. European trading companies, Dutch, French and English made enormous profit out of flourishing trade. Indian textile उस टाइम पूरी दुनिया में राज कर रही थी। 18वीं सदी में इंडियन टेक्सटाइल्स का बोलबाला था। ये लोग क्या करते थे, इंडिया से कपड़े खरीदते थे, कॉटन और सिल्क के कपड़े खरीद के जाते थे और बदले में इंडिया को सिल्वर बेचते थे। पर आपको पता है ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमारा बंगाल कैप्चर कर लिया आते ही। तो जैसे ही इन्होंने बंगाल कैप्चर किया, उन, वो अब सिल्वर नहीं बेचना पड़ता था उनको, अब सीधा वो उल्टा वो जमींदारों से और फार्मर से, अ, टैक्सेस लेने लगे, रिवेन्यूज लेने लगे और फिर उन्हीं टैक्स से वो इंडियन टेक्सटाइल खरीदते थे। ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, ईस्ट इंडिया कंपनी पहले मतलब यूरोपियन ट्रेडर्स और ये पहले क्या करते थे, English और यूरोपियन ट्रेडर्स क्या करते थे, इंडिया का सिल्क और सिल्क का कपड़ा और कॉटन का कपड़ा खरीद के जाते थे और बदले में सिल्वर बेचते थे, आटा साटा होता था। फिर आगे जाके तो ऐसा हो गया कि भाई उन्होंने आके बंगाल कैप्चर ही कर लिया, तो इंडिया के फार्मर से ही टैक्स लेते थे, इंडिया को ही वो पैसे देते थे और उसी पैसे से इंडिया का टेक्सटाइल खरीद के ले जाते थे। अब सिल्वर वो इंडिया में नहीं बेचते थे। ठीक है, सो इस तरह से मतलब फ्री में जैसे वो ले जाते थे इंडिया का कपड़ा। अब देखो Weavers के बारे में पढ़ेंगे, page number 71, who were the weavers, weavers थे कौन? सो Weavers जो थे often belong to communities that specialize in weaving. Weavers कौन होते हैं? वो कम्युनिटी जो वीव करते हैं। यहाँ देखो ये फोटो बनी हुई है वीवर की। सो, इनकी जो ये एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन, भाई उनका फादर वीवर, ग्रैंडफादर वीवर, सब Weavers, मतलब जो आगे जनरेशन आती थी। अ, कौन कौन से Weavers, अ, कम्युनिटीज फेमस थी वीविंग के लिए? So the Tanti weavers of Bengals, the Julhas और Momin weavers of North India, Sale and Kaikolar and Devangs of South India. ये सारी वीविंग कम्युनिटीज फेमस थी। कौन कौन सी? बंगाल की तांती Weavers, नॉर्थ इंडिया के Weavers को झूलास और मोमिन Weavers, और साउथ इंडिया के साले, काइकोलार और देवांग्स। सो ये सारे Weavers कम्युनिटीज थी, ये Weavers की जातियां थी जो कि फेमस थी। जो प्रोडक्शन, अ, सबसे पहले अगर आपको कपड़ा बनाना है, सबसे पहला काम आपको स्पिनिंग करना पड़ता था। स्पिनिंग ज़्यादातर औरतें ही करती थी। जो चरखा और टकली है वो, अ, मतलब घरेलू साधन थे, मतलब हाउस होल्ड साधन थे चरखा और टकली, वो वीविंग में यूज होते थे स्पिनिंग में। तो, अ, क्या किया जाता था, जो धागा होता था, थ्रेड होती थी, उसको चरखे पे लपेटा जाता था और लपेट के उसको, अ, रोल किया जाता था टकली पे। तो जब स्पिनिंग हो जाती थी फिर, अ, वो वीवर उसको फिर उसको कपड़े में बनाता था। बहुत सारी कम्युनिटीज में वीविंग का काम, अ, मर्द ही करते थे। Coloured textiles, the thread was dyed by the dyer. और फिर जब कलरिंग कराने की बारी आती थी तो वो कपड़ा बेचा जाता था रंगरेज के पास। रंगरेज रंगता था। So the for coloured textiles the thread was dyed by the dyer known as Rangrez. अगर, अ, कपड़े पे प्रिंटिंग करनी है तो Weavers को, अ, ब्लॉक प्रिंटर्स की जरूरत पड़ती थी, जिन्हें हम छिपीकार्स कहते हैं। प्रिंटिंग वाला कपड़ा बनाना हो तो छिपीकारों की जरूरत पड़ती थी। So for printed cloth the weavers needed the help of specialist block printers known as chippikars. So chippikars जो होते थे वो छाप, मतलब वो प्रिंट करते थे। Handloom weaving and the occupation associated with it provided livelihood of millions of Indians. So इस तरह से जो वीविंग का काम था बहुत लोगों को रोजी रोटी देता था। किस किस को? खुद Weavers को, फिर रंगरेज को और फिर छिप्पीगार्स को। पर धीरे धीरे इंडियन टेक्सटाइल्स का क्रेज कम होता गया। कैसे? तो कॉटन इंडस्ट्रीज जब ब्रिटेन में, अ, बढ़ती गई और इसी से इंडिया को प्रॉब्लम हुई। पहले क्या हुआ, पहले तो इंडिया को इनसे कम्पीट करना पड़ा, कंपटीशन हो गई, क्योंकि ब्रिटिश, ब्रिटिशर्स अपने कपड़े यूरोप और अमेरिका में बेचने लगे। ठीक है, so Indian textiles now had to compete with British textiles in European and American markets. Brit, अ, जो इंडियन, इंडिया के कपड़े को कंपटीशन देना पड़ा। दूसरा है exporting textiles to England also became increasingly difficult since very high duties were imposed on Indian textiles imported into Britain. फिर, अ, इंग्लैंड में, अ, एक्सपोर्ट करना मतलब अपना कपड़ा बेचना, इंडिया अपना कपड़ा पहले इंग्लैंड में बेचती थी, तो वो बहुत डिफिकल्ट हो गया क्योंकि इंग्लैंड वालों ने कानून बना लिए कि अगर इंडिया का कपड़ा यहाँ बिकने आएगा तो इंडियंस को बहुत हाई ड्यूटी टैक्स भरना पड़ेगा।
So by the beginning of nineteen century English made cotton textile successfully ousted Indian goods from their traditional market in Africa, America and Europe. धीरे धीरे इंडिया का जो भी मार्केट था, कॉटन कपड़े बेचने का जो भी मार्केट था, जहाँ जहाँ इंडियंस कपड़ा बेचते थे, सो वो सारा मार्केट किसने ले लिया? English वालों ने, इंग्लैंड वालों ने, मतलब इंग्लैंड वाले अपना कपड़ा बेचने लगे, ठीक है। So Indian English made cotton textile successfully ousted Indian goods from their traditional market in Africa, America and Europe. हजारों Weavers इंडिया के अब उनको रोजगार से हटा दिया गया, क्योंकि अभी कपड़ा बिक ही नहीं रहा था, तो जो वीवर थे उनको अब काम उनको मिल ही नहीं रहा था। सबसे ज्यादा जिनको झटका लगा वो बंगाल के Weavers को लगा। अब जो English की English कंपनीज थी, यूरोपियन कंपनीज थी जो इंडिया से कपड़ा खरीदती थी, अब वो नहीं खरीदती थी उनसे। और जो बीच में एजेंट होते थे जो कपड़ा बिकवाते थे, अब वो भी आ, वो भी अब ध्यान नहीं दे रहे थे। सो Weavers ने क्या किया, Weavers ने चिट्ठी लिखी सरकार को कि आप हमें मदद करो। Distressed weavers wrote petition to the government to help them, क्योंकि उनका बिजनेस पूरा सा ठप हो गया था, कोई खरीद ही नहीं रहा था, ठीक है। इस बिजनेस में सबसे ज्यादा झटका किसको लगा था? बंगाल के Weavers को, ठीक है, क्योंकि यूरोपियन और English कंपनीज खरीद ही रही थी और उनको मतलब कुछ मिल ही नहीं रहा था, और कप, मतलब कपड़ा बनाने के लिए पहले इनको एडवांस मिलता था, वो भी नहीं मिल रहा था। So but worse was still to come, अभी और भी बुरा होना था, इंडियन Weavers के साथ और भी बुरा होना था। क्या हुआ और? By the eighteen thirties British cotton cloth flooded Indian markets. उल्टा ब्रिटिशर्स ने इंडिया का कपड़ा तो लेना बंद कर दिया, पर 1830 में ब्रिटिशर्स ने अपना कपड़ा इंडिया में डालना चालू कर दिया, ठीक है। By the eighteen thirties the British cotton cloth flooded Indian markets, पूरा इंडिया में कपड़ा भर दिया गया। In fact by the eighteen eighties two third of all cotton clothes worn by Indians were made of cotton produced in Britain. By eighteen eighties, 1880 में कॉटन का दो तिहाई कपड़ा जो इंडियंस पहनते थे वो तो ब्रिटेन से ही आने लगा। तो इससे जो Weavers थे उनको ही झटका नहीं लगा, स्पिनर्स को भी झटका लगा। और हजारों जो गांव की औरतें थी जो अपना घर चलाती थी स्पिनिंग करके, उन वो भी जॉबलेस हो गई, क्योंकि शुरुआत तो स्पिनिंग से ही होती थी, तो औरतों का भी काम चला गया, मर्दों का भी काम चला गया।
पर बिल्कुल हैंडलूम वीविंग पूरी ख़त्म नहीं हुई, हाथ से बनाई कारीगरी पूरी तरह से ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि कुछ ऐसे कपड़े थे जो मशीनों पे नहीं चलते थे। सो, जैसे कि साड़ियों की बॉर्डर और ट्रेडिशनल पैटर्न्स वो सब मशीनों पे नहीं चलते थे। सो, रिच लोगों को ये कारीगरियां बहुत पसंद थी, पर मिडिल क्लासेस को भी पसंद थी। और टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर जो ब्रिटेन के थे वो रफ कपड़ा बनाते थे, तो वो गरीब लोग यूज करते थे। इंडिया के जो पुअर पीपल थे वो वो रफ कपड़ा। नॉर अच्छा nor did the textile manufacturer in Britain produce the very coarse clothes used by the poor people in India. तो देखो ब्रिटेन के लोग एक तो वो जो हाथ से बनी हुई कढ़ाई कारीगरी वो सब नहीं कर पाते थे, और दूसरा जो इंडिया इंडिया के जो गरीब लोग थे वो कोर्स कपड़ा रफ कपड़ा पहनते थे, वो कपड़ा भी वो नहीं बना पाते थे। ठीक है, सो आपने पढ़ा होगा शोलापुर के बारे में, वेस्टर्न इंडिया और मथुरा में साउथ इंडिया, ये टाउन्स इंपॉर्टेंट सेंटर्स बने वीविंग के। ठीक है, आगे जाके Sholapur in western India, Sholapur west India में हमारे शोलापुर जगह है, और मथुरा मथुरा साउथ इंडिया में है। तो ये towns emerge as important new centres of weaving in the late nineteen century. ठीक है, सो लेट नाइनटीन सेंचुरी में ये वीविंग सेंटर्स बने। आगे जाके न्यू नेशनल मूवमेंट के दौरान महात्मा गांधी ने लोगों को अर्ज किया कि इम्पोर्टेड टेक्सटाइल्स बंद करो, भाई आप अभी ब्रिटिशर्स का कपड़ा खरीदना बंद करो और आप खुद की खादी का यूज़ करो, जो हमारे Weavers हैं उनको सपोर्ट करो। तो खादी को गांधी जी ने नेशनलिज्म का सिंबल ही बना दिया, खादी कपड़े को। चरखा इंडिया को दिखाता था, और हमारे राष्ट्रीय जो झंडा है उसमें भी सेंटर पे चरखा दिखाया गया है। ठीक है, मतलब चरखा हमारा इंडिया दिखाता है और खादी को नेशनलिज्म का सिंबल बना दिया गांधी जी ने। फिर नाइनटीन थर्टी वन में ऐसा किया गया। अब ये ठीक है, अब थोड़ा सा हो रहा है, पर जो Weavers थे, स्पिनर्स थे, जिन्हों जिनका काम बिल्कुल चला गया, उनका क्या हुआ? काफी Weavers थे वो एग्रीकल्चर का काम करने लग गए, वो लेबरर बन गए। कुछों ने कुछ शहरों में चले गए काम की तलाश में, कई तो अफ्रीका चले गए, साउथ अमेरिका अफ्रीका के प्लांटेशंस में चले गए काम ढूंढने। कुछ हैंडलूम Weavers को नए कॉटन मिल्स में काम मिल गया, क्योंकि अभी मशीनें इंडिया में भी आने लगी, मिल्स इंडिया में भी बनने लगी, सो इन मिलों में इनको काम मिल गया। ठीक है, सो इस तरह से Weavers ने अपना क्या करें, अब जो उनका काम था वो तो बंद हो गया, तो कई कईयों ने शहर छोड़ दिए, कई फॉरेन चले गए, कईयों ने इन्हीं यहाँ पे जो मशीनें मिल्स लगी थी वहाँ काम ढूंढ लिए, कई खेती बाड़ी करने लग गए इस तरह से।
फिर कॉटन अब मिल्स आने लगी, मिल्स मतलब फैक्ट्रीज बनने लगी। ये देखो कॉटन मिल, ठीक है। सो अब कॉटन मिल्स आई आ गई। सो कॉटन मिल्स में क्या हुआ, जो तो सबसे पहली कॉटन मिल थी इंडिया में, आ, वो एक स्पिनिंग मिल थी बॉम्बे में 1854 में। The first cotton mill in India was set up as a spinning mill in Bombay in 1854. 1854 में सबसे पहली स्पिनिंग मिल बनी थी। सो अर्ली एटीन सेंचुरी से Bombay had grown as an important port for the export of raw cotton from India to England and China. So अगर आप शुरुआत की नाइनटीन सेंचुरी की बात करो, बॉम्बे एक इम्पोर्टेंट पोर्ट बना रॉ कॉटन को एक्सपोर्ट करने का इंडिया से इंग्लैंड और चाइना। मतलब बॉम्बे से कपड़ा बेचा जाता था, कॉटन का कपड़ा इंग्लैंड और चाइना को, मतलब कॉटन का कच्चा कपड़ा, रॉ कॉटन मतलब कुछ बना हुआ नहीं, ऐसे ही कच्चा कपड़ा, उस पे जाके वो लोग प्रिंटिंग व्रिंटिंग खुद करते थे। सो शुरुआत में बॉम्बे सेंटर बना। It was close to the vast black soil tract of western India where cotton was grown. क्यों बॉम्बे सेंटर बन गया कपड़ा बेचने का चाइना में और इंग्लैंड में? क्योंकि जो वहाँ पे काली मिट्टी होती थी जो कि कॉटन उगाने के लिए अच्छी होती थी। सो, जब कॉटन टेक्सटाइल मिलें खुल गई तो आराम से वो कपड़ा बेचा जाने के लगा फॉरेन में। नाइनटीन हंड्रेड, नाइनटीन हंड्रेड जब ईयर आया, 84 mill started operating in Bombay. Bombay में, अकेले बॉम्बे में 84 मिल्स खुल गई। कुछ ने स्टैब्लिश, इन मिल्स को किसने खोला? पारसी और गुजराती बिजनेसमैन ने खोला, और वो चाइना के साथ बिजनेस करके अच्छा पैसा कमा रहे थे। मिल्स बाकी सिटीज में भी खुली और अहमदाबाद में पहली मिल खुली 1861 में। एक साल बाद फिर मिल खुली कानपुर में। A year later a mill was establish in Kanpur. Cotton mills, फिर अब कॉटन मिल्स बहुत ज़्यादा खुलने लगी। सो इसके वजह से लेबर की डिमांड बढ़ गई। लेबर मतलब कारीगरों की डिमांड बढ़ गई। तो जो हजारों गरीब फार्मर थे, कड़िए वाले, गरीब लेबरर्स थे, वो अब सिटियों में आने लगे, अपने गांव छोड़ के सिटीज की तरफ आने लगे, क्योंकि सिटीज में मिल्स में मजदूरों की जरूरत पड़ने लगी। पहले कुछ सदियों में, in the first few decades of its existence, the textile factory industry in India faced many problems. जो पहले के कुछ टाइम था, जो टेक्सटाइल फैक्ट्री इंडस्ट्री थी इंडिया की, उसमें बहुत प्रॉब्लम्स होने लगी। It found it difficult to, पहले तो जो ब्रिटेन से जो सस्ता टेक्सटाइल आता था, सस्ता कपड़ा आता था, उससे वो लोग कम्पीट ही नहीं कर पा रहे थे। ब्रिटेन वाला अपना कपड़ा ज़्यादा सस्ता बेच रहे थे।
कई कई देशों में तो गवर्नमेंट ने इंडस्ट्रियलाइजेशन को सपो, सपोर्ट किया और उन्होंने ये जो इंग्लैंड से आता हुआ कपड़ा है उस पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दिया और इसकी वजह से इंग्लैंड से कंपटीशन बंद हो गया और जो नई नई इंडस्ट्रीज चालू हो रही थी वो इंडस्ट्रीज अच्छी बनने लगी। पर इंडिया में तो उस टाइम क्या था, कॉलोनियल गवर्नमेंट थी, मतलब खुद ईस्ट इंडिया कंपनी ही इंडिया पे राज कर रही थी। सो, वो लोग तो ऐसे उन्होंने कुछ नहीं किया, मतलब इंग्लैंड क्या सारी दुनिया में अपना कपड़ा बेच के प्रॉफिट कमा रही थी, तो बाकी देशों ने इंग्लैंड का कपड़ा बंद कर दिया। बंद करने के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा टैक्स लगाना चालू कर दिया, तो ऑटोमेटिक इंग्लैंड वालों ने कपड़ा बेचना बंद कर दिया और उनके खुद के कंट्री के Weavers को काम मिला। पर इंडिया में ऐसा नहीं था, इंडिया में ईस्ट इंडिया कंपनी का राज था। ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी वो तो फायदा चाहेगी इंग्लैंड का ही, उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया और इस वजह से the first major spurt in the cotton factory production therefore was during the first then textile imports from Britain and Indian factories were called upon to produce. So colonial government ने सपोर्ट नहीं किया। The first major spurt in the development of cotton factory production in India therefore was during First World War. अब थोड़ा कपड़ा कब बिका इंडिया का, जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई, जब मतलब ब्रिटेन खुद वॉर में थी, तो तब वो उनको इंडिया से कपड़े की ज़रूरत पड़ी, ठीक है। बाकी टेक्सटाइल इंडस्ट्री को भी इतना ज़्यादा मिल्स थी, सो फॉरेन मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी के राज में कम उनको सपोर्ट मिला। The sword of Tipu Sultan and Wood's steel. अच्छा, अगर अभी हम स्टील की स्टोरी पढ़ते हैं तो इंडियन स्टील और आयरन की स्टोरी हम स्टार्ट करेंगे टीपू सुल्तान के साथ। अच्छा, टीपू सुल्तान आयरन और स्टील से उसका क्या संबंध? सो, देखो, टीपू सुल्तान मैसूर के फेमस किंग थे 1799 तक। उन्होंने चार लड़ाइयाँ लड़ी ब्रिटिशर्स के साथ और उनकी डेथ हुई, हाथ में तलवार थी उनकी, हाथ में तलवार थी और उनकी मौत हुई। टीपू टीपू सुल्तान की जो वो महान तलवारें थी अब वो इंग्लैंड के म्यूजियम्स में पड़ी हैं, मतलब इंग्लैंड वालों ने उसका उसको म्यूजियम में प्रदर्शनी के लिए रखा है टीपू सुल्तान की तलवारों को। पर आपको पता है वो तलवार, वो स्वर्ड, स्वर्ड तलवार मतलब स्वर्ड, वो स्वॉर्ड इतनी फेमस क्यों है या स्पेशल क्यों है? जो वो स्वॉर्ड है वो बहुत, उसका जो एज है, उसका जो सिरा है वो बहुत ज़्यादा नुकीला है, आराम से सामने वाले को वो चीर डाले वैसा।
स्वॉर्ड की जो क्वालिटी है वो एक स्टील, एक स्पेशल कार्बन स्टील की बनाई हुई है, उसको वुड्स कहते हैं, ठीक है। So the quality of the sword came from a special type of high carbon steel. एक स्टील है जिसमें कार्बन ज्यादा है, called wootz, which was produced all over South India, ठीक है। मतलब वो जो वुड्स है, उससे बनाया गया है ये sword. Wootz steel when made into swords produce a very sharp edge with a flowing water pattern. Wootz steel जब चालू किया गया उसको स्वॉर्ड बनाने के लिए, सो वो एक पानी की धार की तरह वो पैटर्न बनाते थे। सो ये pattern, the pattern came from very small carbon crystals embedded in the iron. So वो, वो पैटर्न छोटे-छोटे आयरन से बनता था। Francis Buchanan, who toured through Mysore in 18 a year after Tipu Sultan, has left us an account of by which wootz steel was produced in many hundreds of smelting furnaces in Mysore. So Tipu Sultan की डेथ के बाद एक साल बाद फ्रांसिस बुकानन आया था, वो घूमने आया था मैसूर, और उसने ये जो वुड्स स्टील था जिससे टीपू सुल्तान की तलवारें बनती थी, तो वो सारी टेक्निक लिख के गया कि आखिर उसकी तलवार बनती कैसे थी, मतलब किस तरह से उसको भट्टी में उस तलवार के लिए आयन को पिघलाया जाता था, स्मेल्टिंग फर्नेसेस। सो इसमें क्या होता था, पूरा प्रोसेस क्या है, इन भट्टियों में, फर्नेसेस मतलब भट्टियां, आग की भट्टियां, इन भट्टियों में आयरन को मिक्स किया जाता था चारकोल के साथ और उन्हें छोटे-छोटे क्ले पॉट्स में रखा जाता था। फिर टेम्परेचर का बहुत ध्यान रखा जाता था। फिर जो स्मेल्टर्स होते थे, मतलब ये जो पिघलाने वाले थे, वो लोग क्या करते थे, वो स्टील के इनगॉट्स बनाते थे जो कि तलवारें बनाने काम आते थे। खाली इंडिया में नहीं, ये तलवारें वेस्ट और सेंट्रल एशिया में भी बेची जाती था। ये, ये जो वुड्स था, wootz is an anglicised version of Kannada word ukku. अच्छा, ये वुड्स वर्ड कहाँ से आया? Kannada word ukku, Telugu hukku and Tamil and Malayalam urukku. मतलब ये स्टील मतलब होता है, ठीक है। सो कन्नड़ में वुड्स को उक्कू, तेलुगु हुक्कू और तेलुगु हुक्कू एंड तमिल और मलयालम उरुक्कू, मतलब स्टील बोला जाता है। कन्नड़ उक्कू मतलब स्टील कन्नड़ में, हुक्कू मतलब स्टील तेलुगु में और उरुक्कू मतलब स्टील मलयालम में। So Indian wootz steel fascinated European scientist Michael Faraday, the legendary scientist and discoverer of electricity, electro, for it studying the properties of Indian woods. ये जो इंडियन वुड्स था, मतलब जिससे तलवारें बनती थी, सो इस वुड्स की स्टडी की किसने?
जो बड़े साइंटिस्ट थे जिनका नाम था माइकल फैराडे, वो मतलब इतना इंटरेस्टिंग था। The woods steel making process which was so known in south was completely lost by mid nineteen century. पर धीरे धीरे ये वुड्स स्टील की टेक्निक भी फुर हो गई, मतलब लोग उसको भी भूल गए। Can you guess why this so? The words and armour making died with the conquer India by the British and imports. क्या हुआ? क्योंकि ब्रिटिशर्स ने इंडिया जीत ही लिया, अब तलवारें वलवारें कम यूज होती थी, ठीक है। So the swords and armour making industry died with the conquest of India by the British and imports of iron and steel from England displaced the iron and steel produced by craftsman people in India. Britishers ने क्या किया? ब्रिटिशर्स ने इंडिया को जीता था, ईस्ट इंडिया कंपनी को जीत, मतलब सौ साल आपको पता है गुलाम बना दिया। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया, इंडिया इंडिया से आयरन और स्टील नहीं, वो मतलब जो वुड्स स्टील से आयरन तलवारें नहीं बनवाते थे, वो कहाँ से तलवारें मंगवाते थे? फॉरेन से। अपने वो सारा जो आयरन स्टील इंग्लैंड से मंगवाने लगे। मतलब ब्रिटिशर्स यहाँ हम इंडिया पे राज भी कर रहे थे और सामने वो बिजनेस भी दे रहे थे अपने इंग्लैंड को, ब्रिटेन को, अपने देश को बिजनेस भी दे रहे थे और वो साथ ही साथ यहाँ से फायदा भी उठा रहे थे। सो इसलिए जो हमारी आयरन और स्टील इंडस्ट्री थी वो भी मर गई। क्यों? ब्रिटिशर्स की वजह से। अबांडन फर्नेसेस इन विलेजेस। अब ये जो फर्नेस है, ये भट्टियां देखो ऐसे ही पड़ी हुई हैं, ठीक है। सो ये सारे स्मेल्टर्स हैं बिहार के जो आयरन स्मेल्टिंग का काम करते थे। सो वुड्स स्टील में बहुत टेक्निक चाहिए होती थी आयरन को रिफाइन करने की, पर जो आयरन स्मेल्टिंग थी बहुत कॉमन थी बिहार और सेंट्रल इंडिया में। हर डिस्ट्रिक्ट में आपको ऐसे स्मेल्टर्स मिल जाएंगे और वो लोग इस तरह से स्मेल्टिंग करते थे। और वो जो भट्टियाँ होती थी वो मिट्टी की बनी होती थी, ब्रिक्स की बनी होती थी। और ये जो स्मेल्टिंग का काम मर्द करते थे और औरतें क्या करती थी, बेलोज में, बेलोज मतलब हवा पंप करती थी वो, ठीक है। So the melting smelting was done by man while woman worked the bellows pumping air that kept the charcoal burning. मतलब वो जलती रहे भट्टी तो औरतें फूक मारती रहती थी। सो इस तरह से भट्टियों में औरत और मर्द दोनों का काम होता था आयरन स्मेल्टिंग में। लेट नाइनटीन सेंचुरी में जो क्राफ्ट थी आयरन स्मेल्टिंग की वो डिक्लाइन होती गई, मतलब अब कम लोग, क्योंकि ब्रिटिशर्स लाई बाहर से रहे थे। काफ़ी विलेजेस में उनकी जो भट्टियां थी अब वेस्ट हो गई और अब वो आयरन नहीं बनाते थे। सो, पहली रीज़न क्यों थी कि क्यों भट्टियां वेस्ट हो रही थी, आयरन क्यों नहीं? सो, सबसे पहला कारण है The new forest laws, नए फॉरेस्ट लॉज, ठीक है, अब उनकी भट्टियां बनना बंद हो गई क्योंकि नए forest laws. When the colonial government prevented people from entering the reserve forest, how could the iron find wood for charcoal? मतलब भट्टियों के लिए उनको लकड़ी चाहिए होती थी, पर जो नए फॉरेस्ट लॉज थे ब्रिटिशर्स ने उनको मना कर दिया था कि आपको नहीं आना है। So when the colonial government prevented people from entering the reserve forest, the iron smelters find wood difficult, मतलब उनको फिर अब डिफिकल्टी होने लगी, ठीक है। How could the iron find wood for charcoal? भट्टियों में उनको वुड लगता था और उनको फॉरेस्ट में आने से अब मना कर दिया गया था। So, uh, defying forest laws, they entered the secretly and collected, but they could not sustain on the basis for long. छुप छुप के कभी चले जाते थे ये लोग, पर उनको पकड़ा जाता था तो उनको दंड पड़ता था। तो ऐसे तो आप बिजनेस नहीं कर सकते हो ना। सो, इसलिए काफी लोगों ने ये स्मेल्टिंग करना छोड़ दिया। Many gave up their craft and look for other means of livelihood, क्योंकि बहुत ही कठिन था फॉरेस्ट को ऐसे छुप छुप के जाना, पकड़े जाओ तो मार खाओ। सो, अब उन लोगों ने, क्योंकि वुड ही वुड नहीं था, लकड़ा भी नहीं था उनके पास, क्योंकि लकड़ा भी ब्रिटिशर्स ने मतलब फॉरेस्ट ही अपने हाथ कर लिए थे। कुछ एरियाज में जो गवर्नमेंट था, आ, कुछ एरियाज में गवर्नमेंट आने देती थी फॉरेस्ट में, पर जो आयरन स्मेल्टर्स थे उनके लिए उनको बहुत ज़्यादा टैक्स भरना पड़ता था। सो इससे उनकी इनकम भी कम हो गई। और in some areas the government grant access to the forest, but iron smelters had to pay a very high tax. ठीक है, बहुत बड़ा टैक्स भरने के बाद ही घुसने देते थे। और लेट नाइनटीन सेंचुरी में आयरन और स्टील फिर ब्रिटेन से लाया गया। सो, वो जो हमारे ये जो लोहार थे, इंडियन इंडिया के जो लोहार थे, वो अब वही आयरन यूज करने लगे और उसी से ही बर्तन बनाने लगे। सो, इस तरह से जो लोकल आयरन बनाते थे उनकी अब डिमांड कम होने लगी। ठीक है, सो स्मेल्टर्स की आयरन स्मेल्टर्स की डिमांड कम होने लगी। क्यों? क्योंकि पूरी तरह से by the late nineteen century Indian iron and steel was being imported from Britain. Britain से आने लगा तो ऑब्वियसली लोकल थे वो फिर क्यों बनाएंगे, उनका वेस्ट ही जाएगा ना जब बाहर से खरीद रहे हैं Indians. By the early twenty century the artisans produce iron and steel faced a new competition. अब जो लोग अभी भी आयरन और स्टील के बिजनेस में थे उनको और नया कंपटीशन मिला उससे। अब क्या हुआ 1904। सो 1904 में क्या हुआ? In in the hot month of April Charles Weld an American and Dorabji Tata the eldest Jamshedji was travelling in search of iron ore. अब क्या हुआ, ये जो लोकल आयरन बनाते थे लोग, अब उनको एक और कंपटीशन मिला। किससे मिला कंपटीशन? अभी अभी मिला, अभी मतलब फैक्ट्रीज बनी ना आयरन और स्टील की, उससे उनको और कंपटीशन मिला।
ये कहानी है 1904 की। 1904 में अप्रैल में चार्ल्स वेल्ड, चार्ल्स वेल्ड एक अमेरिका के जियोलॉजिस्ट थे, मतलब अमेरिकन जियोलॉजिस्ट थे, और दोराबजी टाटा जो कि जमशेदजी टाटा के सबसे बड़े बेटे थे, वो छत्तीसगढ़ घूम रहे थे। छत्तीसगढ़ में वो आयरन ओर डिपॉजिट्स ढूंढ रहे थे कि कहाँ हमें आयरन ओर्स मिलेंगे। उन्होंने बहुत महीने, अ, वहीं बिताए, छत्तीसगढ़ में बिताए, ताकि उन्हें पता लगे कि यहाँ अच्छा, अच्छे आयरन ओर कहाँ मिलेंगे। वो चाहते थे वो इंडिया में आयरन और स्टील प्लांट सेटअप करें, आयरन और स्टील इंडस्ट्री सेटअप करना चाहते थे। जमशेदजी टाटा, अ, उन्होंने, अ, अपना पैसा, पूरा पैसा, ज़्यादातर अपना पैसा आयरन और स्टील इंडस्ट्री बनाने में लगा दिया। पर अगर वो लगाना चाहते थे पर तभी लगा सकते थे जब उनको पता लगे कि अच्छा आयरन और उन्हें मिलेगा कहाँ। सो, एक दिन जब वो बहुत ज़्यादा घूम रहे थे फॉरेस्ट में, वेल्ड और दोराबजी को एक छोटा सा गांव दिखा और वहाँ पे उन्होंने औरतों और मर्दों को आयरन ओर सर पे ले जाते देखा। ये लोग कौन थे? अगरियास। तो जब उन अगरियास से पूछा गया कि तुमको ये आयरन ओर कहाँ मिली, तो अगरियास ने बताया कि वहाँ हिल पे मिली, हमें उस पहाड़ी से ये आयरन ओर मिली। वेल्ड और दोराबजी उस हिल पे गए और बहुत चढ़ाई करनी पड़ी, बहुत जंगलों में घूमना पड़ा। और जब वो पूरा हिल उन्होंने, अ, एक्सप्लोर किया तो जियोलॉजिस्ट, जो जियोलॉजिस्ट कौन होता है, जो जमीन की स्टडी करता है, तो जो जियोलॉजिस्ट था उसने डिक्लेयर किया कि हमें मिल गए, मतलब आयरन और अच्छी क्वालिटी का आयरन और मिल गया। सो राजहरा मिल्स मिले, Rajhara hills. So Rajhara hills had one of the finest ores in the world. ठीक है, तो किसने ये राज, वो जो गांव वाले थे वो तो अगरियास तो ले जाते थे। सो अगरियास कौन थे? अ, a group of man and woman carrying basket loads of iron ore, मतलब जो आयरन ओर उठाते थे उन्हें अगरियास कहा जाता था। सो अगरियास ने बताया दोराबजी को और वेल्ड को कि भाई तुम्हें वहां पे मिलेगा आयरन ओर। ठीक है, सो दो जने निकले थे, कौन कौन? चार्ल्स वेल्ड जो कि अमेरिकन जियोलॉजिस्ट था और दोराबजी टाटा जो कि जमशेदजी टाटा का बड़ा बेटा था। उनको अपना सारा पैसा आयरन और स्टील इंडस्ट्री में लगाना था, पर उन्हें वो अच्छी क्वालिटी का आयरन ढूंढ रहे थे। But there was a problem, वहां पे सूखा था The region was dry and water necessary for running was not to be found nearby. अब प्रॉब्लम क्या थी, वो पूरी सूखी जगह थी और फैक्ट्री चलाने के लिए जितना पानी चाहिए होता वहाँ नहीं था। The Tatas had to continue for a more suitable place to set up. However, the Agariyas helped in the of source of iron ore that would later supply the Bhilai steel plant. So Agariyas ने और मदद की, मतलब वहाँ, वहाँ पे उन्हें पानी की कोई व्यवस्था दिखी नहीं। सो, जो अगरियास थे वो, अ, आयरन ओर का उन्होंने एक और उनको ठिकाना बताया। फिर वह, वो मतलब वो आयरन भिलाई स्टील प्लांट में बेचा जाता था। कुछ सालों बाद, अ, फॉरेस्ट की एक बड़ी एरिया को एकदम क्लियर किया गया जो सुबर्णरेखा नदी के किनारे था, ताकि एक बड़ी सिटी बनाई जाए, फैक्ट्री बनाई जाए जिसका नाम रखा जाए जमशेदपुर। और यहाँ पे पानी भी था, आयरन भी था, और टाटा आयरन और स्टील कंपनी 1912 से स्टील बनाना उन्होंने चालू किया। ठीक है, सो कुछ सालों, मतलब ये तब से ढूंढ ही रहे थे कि कुछ मिल जाए। 1904 से वो ढूंढ रहे थे कोई जगह मिले जहां पे वो आयरन और स्टील फैक्ट्री सेटअप कर सके। So, uh, a few years later large forest area was cleared on the banks of river Subarnarekha to set up factory and an industrial township, Jamshedpur. So यहाँ पे पानी भी था क्योंकि नदी का किनारा था, पानी भी था और, अ, आयरन ओर भी था, सब था। So Tata iron and steel company TISCO that came to begin producing steel 1912। So पूरी फैक्ट्री ही बन गई, तो इससे भी जो लोकल आयरन और स्टील बना-, बनाने वाले थे उनको झटका लगा। सो, अ, टिस्को एक बहुत ही अच्छे समय पे चालू हुई थी। टिस्को का full form Tata iron and steel company. Late nineteen century में इंडिया स्टील कहाँ से ला रही थी? ब्रिटेन से ला रही थी। ठीक है, सो और उस टाइम इंडिया में रेलवे भी बहुत जम के बढ़ रहा था, मतलब इंडिया रेलवे में तरक्की कर रहा था, रेलवे पे रेलवे बनाया जा रहा था। सो, अ, यहाँ पे जब ये आयरन और स्टील इंडस्ट्री बनी टिस्को की, तो उस टाइम रेलवेज में उनका आयरन स्टील बहुत जाता था। ठीक है, सो, अ, कोई मानने को तैयार ही नहीं था कि इंडिया में भी इतना अच्छा स्टील बन सकता है। मतलब टाटा आयरन और स्टील इंडस्ट्री चली कैसे, देखो बना तो दी, चली कैसे, क्योंकि उस टाइम उनका टाइम अच्छा चल रहा था कि उस टाइम रेलवे डेवलप हो रहे थे इंडिया में। तो आपको पता है पटरियों में, ट्रेन बनाने में, हर चीज में स्टील और आयरन लगता है। So TISCO was set up at an opportune time. So expansion of railways in India, उस टाइम इंडिया में एक्सपांशन रेलवेज बढ़ रही थी तो सारा उनको वहीं बिक रहा था। So had provided a huge market for rails. ठीक है, सो रेल बनाने के लिए उनको अच्छा मार्केट मिल गया। सो ब्रिटिश एक्सपर्ट्स को अभी मतलब विश्वास ही नहीं हो रहा था कि इनका स्टील हम यूज करें।
फिर जब टिस्को सेटअप की गई तो सिचुएशन बदल रही थी। 1914 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, आपको पता है पहला विश्व युद्ध 1914 में हुआ। सो, आपको पता है उसमें इंग्लैंड, ब्रिटिश, ब्रिटेन ये सब शामिल थे। So steel produced in Britain now had to meet the demands of war in Europe, ठीक है। सो जो ब्रिटेन में स्टील बन रहा था उनको यूरोप भी आ, मतलब यूरोप को भी वो सामान भेज रहा था। तो सो इंडिया में स्टील आना बंद हो गया क्योंकि ब्रिटिशर्स इंडिया में स्टील बेचते थे, पर अभी उनको यूरोप में भेजना पड़ रहा था स्टील। तो in import of British steel into India decline dramatically and the Indian Railways turn to TISCO for supply of rails. So जो इंडियन रेलवे डेवलप हो रही थी उस टाइम उन्होंने टिस्को से स्टील लेना चालू कर दिया। और आपको पता है ये फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बहुत लंबी चली। सो टिस्को को वॉर में भी सामान भेजना पड़ रहा था। सो टिस्को ने वहां पे भी भेजा। सो uh, इसलिए टिस्को जो थी वो बिगेस्ट स्टील इंडस्ट्री बन गई। टिस्को एक इंडियन कंपनी थी, पर वो जो अपना सारा जो लोहा था वो अभी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी भेज रही थी, ठीक है। So TISCO had to produce shells and carriage wheels for the war, ठीक है। So in by nineteen the colony was buying ninety percent of the steel manufactured by TISCO. So जितना भी देश में स्टील यूज हो रहा था नाइन्टी परसेंट टिस्को से ही खरीदा जा रहा था। सो आयरन और steel cotton textiles industry occurred only when British imports to India decline and the. तो देखो आपने देखा कि टेक्सटाइल्स में कैसे, कॉटन टेक्सटाइल्स में कैसे इंडिया की हालत खराब हुई, पर आयरन स्टील में क्या हुआ, आयरन स्टील में इंडिया में बाहर से सामान आना बंद हुआ तो इंडियन स्टील की हालत अच्छी हुई, ठीक है। So in case of iron and steel as in case of cotton textiles industrial expansion occurred only when British imports to India decline and the market of industrial goods increased. मतलब आयरन और स्टील के केस में कॉटन टेक्सटाइल्स की तरह ही इंडस्ट्रीज एक्सपांड हुई। कब हुई? जब ब्रिटिश इंपोर्ट्स इंडिया में कम हुए और इंडस्ट्रियल गुड्स का मार्केट बढ़ा। So this happened during first world war. ये क्या कब हुआ? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुई ना तभी मतलब आयरन स्टील इंडिया की, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री और टेक्सटाइल इंडस्ट्री इंडिया की फली फूली। So in case of iron and steel as in case of cotton textiles industrial expansion occurred only when British imports into India decline and the market for Indian industrial goods increased.
This happened during First World War. ये कब हुआ? फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के टाइम हुआ। And after as the nationalist movement develop, तो नेशनलिस्ट मूवमेंट डेवलप हुआ and industrial class became stronger. So और ज़्यादा नेशनलिस्ट मूवमेंट डेवलप हुआ और जो इंडस्ट्री वाले थे और स्ट्रांग हो रहे थे और struggling to retain its control, the British government had to concede many of in last decades of colonial rule. तो धीरे धीरे इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट भी समझ गए कि हमारा देश है और वो लोग स्ट्रांगली अपोज करने लगे, क्योंकि वॉर के बाद फिर वो कोशिश कर रहे थे इंडिया का मार्केट कैप्चर करने के लिए, पर अब इंडियंस जो थे अब थोड़े से धीरे धीरे स्ट्रांग हो रहे थे। ठीक है, सो ये स्टोरी थी Weavers, Iron Smelters और फैक्ट्री ओनर्स की। So with this I am ending this chapter. जितने भी पॉइंट्स टिक कराई, write each and every point very very properly and, uh, WhatsApp me the entire thing. After writing it, read the entire chapter. Thank you.